हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का T S G K class YouTube channel में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे सामान्य ज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर जो आपके आने वाले सभी सरकारी प्रतियोगी परीक्षाओं में महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ आयोजित हुआ था? इसका सही जवाब है मुंबई में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन आयोजित किया गया था। अगला प्रश्न है, टैगा वन में कौन से वृक्ष होते हैं? इसका सही जवाब है अल्पाइन वृक्ष टैगा वन में होते हैं। अगला प्रश्न है, दो महासागरों को विभाजित करने वाली भूमि की संकरी पट्टी को क्या कहा जाता है? इसका सही जवाब है जलडमरू मध्य या इस्थमस कहा जाता है। अगला प्रश्न है, इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? इसका सही जवाब है कलपक्कम में इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र स्थित है। पांचवा प्रश्न है, सूर्य का ताप हम तक किस विधि द्वारा पहुंचता है? इसका सही जवाब है विकिरण द्वारा सूर्य का ताप हम तक पहुंचता है। अगला प्रश्न है, सोडियम कार्बोनेट को बाजार की भाषा में क्या कहते हैं? इसका सही जवाब है पकाने का सोडा सोडियम कार्बोनेट को बाजार की भाषा में कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संगीत का उद्गम किसमें खोजा जा सकता है? इसका सही जवाब है सामवेद की संहिता में भारतीय संगीत का उद्गम खोजा जा सकता है। अगला प्रश्न है, चालुक्यों ने अपना साम्राज्य कहाँ स्थापित किया था? इसका सही जवाब है मालवा में चालुक्यों ने अपना साम्राज्य स्थापित किया था। अगला प्रश्न है, हिटलर जर्मनी का चांसलर कब बना?
इसका सही जवाब है 1933 ईस्वी में हिटलर जर्मनी का चांसलर बना। अगला प्रश्न है, दिल्ली के किस सुल्तान ने एक रोजगार विभाग, एक दान विभाग और एक परोपकारी चिकित्सालय की स्थापना की? इसका सही जवाब है फिरोज तुगलक ने। अगला प्रश्न है, पुहार नगर की नींव किस चोल शासक ने रखी थी? इसका सही जवाब है राजेंद्र चोल ने पुहार नगर की नींव रखी थी। अगला प्रश्न है, गुप्त युग का प्रवर्तक कौन था? इसका सही जवाब है श्री गुप्त गुप्त युग का प्रवर्तक थे। अगला प्रश्न है, किस पदार्थ का मूल्य घट जाने पर भी उसके मांग में वृद्धि नहीं होती है? इसका सही जवाब है नमक की मूल्य घट जाने पर भी उसकी मांग में वृद्धि नहीं होती है। अगला प्रश्न है, मिश्रित अर्थव्यवस्था किस आर्थिक प्रणाली का संदर्भ सूचक है? इसका सही जवाब है सरकारी क्षेत्र तथा निजी क्षेत्र दोनों का संदर्भ सूचक है मिश्रित अर्थव्यवस्था। पंद्रहवां प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुसलमान अध्यक्ष कौन थे? इसका सही जवाब है बदरुद्दीन तैयब जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुसलमान अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है, अलमाटी बांध किस नदी पर बना है? इसका सही जवाब है कृष्णा नदी पर अलमाटी बांध बना है। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? इसका सही जवाब है विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी है। अगला प्रश्न है, कंप्यूटरों के लिए आईसी चिप प्रायः किस पदार्थ की बनी होती है? इसका सही जवाब है सिलिकॉन की बनी होती है आईसी चिप। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान को पहली बार कब संशोधित किया गया?
इसका सही जवाब है 1950 ईस्वी में भारतीय संविधान को पहली बार संशोधित किया गया। बीसवां प्रश्न है, किस नदी को बंगाल का शोक के नाम से जाना जाता है? इसका सही जवाब है दामोदर नदी को बंगाल का शोक के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, एक प्रश्न आप सभी के लिए है जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। वह प्रश्न है, किस बादशाह के अंतर्गत मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे? दोस्तों, यह प्रश्न आप सभी के लिए है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।